किटनापिंग के नाप से मशूर और बीते 24 साल से बरेली जिल में बंद उम्प्रकाश श्रिवास्ताफ उर्फ बबलु को अब मडर का डर सता रहा है दरसल 16 अक्टूबर को प्रियागराज की गांगस्टर कोट में बबलु की पेशी होनी है लेकिन वो बार-बार कोट से गुहार लगा रहा है कि उसकी पेशी वी सी के जरिये हो लेकिन कोट ने साफ क्या दिया है कि 16 अक्टूबर को बबलु को कोट में पेश होना ही होगा और इसके लिए 15 अक्टूबर को प्रियागराज पुलेस परेली पहुंचेगी दिखारते हैं आपको मारी खास रेपोर्ट यूपी के एक डॉन को क्यूं लग रहा है डर अधीक अश्रफ की तरह हो जाएगा मडर देखकर जीवा का हाल माफिया है बेहाल कोट में होने वाली पेशी से सहमा है डॉन पुलिस का सिडी में हुई अतीक अश्रफ की हत्या और लगनों में कोट परिसर के अंदर हुए संजीव जीवा के मडर के बाद से बड़े-बड़े डॉन देहशत के साय में है मुखतार अंसारे खुट डर के साय में काप रहा है तो अब माफिया बबलू श्रिवास्तव को भी अपनी हत्या का डर सता रहा है बबलू श्रिवास्तव की प्र्यागराज की गैंक्स्टर कोट में पेशी है बबलू का सर्राफा व्यवसाइक आपरण करके 10 करोड की फिरौती मांगने का आरोप है बबलू को अतीक और श्रफ की ही तरह बरेली जेल से प्रयागराज पूलिस के प्रिजिन पहान से लाया जाएगा इसी वदे से बबलू को डर लग रहा है वकील के जरीए बबलू ने लगाए कोट से गुहार वीडियो कॉंफरेंसे के जरीए पेशी कराने की बांकी कोट निहाराल में अदालत में पेश करने के लिए आदेश दिया कोट और कोट परिसर की सुरक्षा बढ़ाने की निर्देश बंदर अक्टूबर को बरेली जोएगी प्रयागराज पुलिस दो इंस्पेक्टर, तीन दरोगा, दस से जादा सिपाही साथ होंगे सोल अक्टूबर की सुबा प्रयागराज के लिए रवाना होगी पुलिस प्रयागराज में पहली बार बबलू की पेशी होगी ग्यार अक्टूबर को कोट में पेश नहीं किया जा सका था बहु चर्चित अफरन कान में ओम प्रकाश और बबलू की पेशी है आतिक और श्रप की हत्या के बाद से बबलू को लगने लगा है कि अगर वो बर इली जेल से बाहर निकला तो उसकी हत्यात आए है इसलिए वो बार बार वीडियो कान्फरेंसी के जरी पेशी की गुहार लगा रहा है बादल मोल रूप से यूपी के अगाज पूर कार रहने वाला है विरो रिपोट पार्ट पॉनिफर